देली वर्ल पब्लिक स्कूल इंडियास नमबर वन इमर्जिंग स्कूल जहां है काडमेक्स, स्पोर्ट एंड परफॉर्मिंग आर्ट का बहतरीन कॉंबिनेशन एडमिशिंस ओपन फ्रम प्री नर्सरी तुनाइट देखे शनिवार को अजमेर के कलेक्टर बिश्मोन शर्मा ने शहर के कर्फ्यू गिरस्त वहां का दोरा किया है क्लॉक टावर का जो इलाका है धरगा, गोटवाली और गंस्थाना का जो छेतर है जहां पर कर्फ्यू लगाया गया था इन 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 ढोरे किया है और जिला कलेक्टर वाज सबसे पहले डरगा के इलाके पहुचे और यहां पर आकर जो मुक्त के सडक हैं उसके आसपास के जो इलाकों में धनी आज़ादी आबादी वाले इलाके उनको देखा है इसके बाद में जिला कलेक्टर नला बजार और मदार गेट के इलाकों का उन्होंने दोरा किया है और उन्होंने अधिकारियों को आवशक निर्देश दिये हैं कि लॉकडाउन की जो पालना है वो इन इलाकों के अंदर सक्ती से करवाई जाए इसके बाद में जिला कलेक्टर कमंडन्स पूरा, पडाओ, पलाजा टॉकीच, खारी कुई, ठटेरा चॉक, उसरी गेट, कीसर गंच और स्टेशन डूट के जो आसपास के जो इलाके हैं उन तमाम इलाकों का उन्होंने दोरा किया है और यहां पर जो विवस्ता इस वक्त चल काया था, जिसमें पांच लोग शामिल थे, जो इस वक्त जैपूर के अंदर हैं, और अब जैपूर में यह कुसी परकार का कोई नया केस फिलाल अजमेर में नहीं आया है, और यह अजमेर के लिए खुश खबरी भी एक तरीके से हो सकती है, लेकिन ऐसी चेत्र में अधिकारियों को या अदेश भी दिये हैं कि कर्फिय के लिए जो तए नियम किये गए हैं, उनकी सकती से पाल ना हो, इसके साथ ही इस इलाके के अंदर जो हजारों लोग हैं, जो खादे समगरी, दवा, दूद और अन्य जो आवशक सिवाए हैं, उनकी आपूरती कर रहे ह उनको लेकर भी निदेशित किया है और ये तमाम जो चीजे हैं वो लोगों तक सही तरीके से सही समय पर पहुँच जाए, इसके लिए भी अधिकारियों को निदेशित कलेक्टर ने इस वक्त किया है, इसके साथ में कलेक्टर विश्मोन शर्मा ने जो कर्फिय छेत्र है, उस इलाकों की सगन स्क्रीनिंग की और दवा चिड़काव को लेकर भी जानकर इलिए है और इनके इस वक्त जब कलेक्टर विश्मोन शर्मा दौरा करने के निकलेते तो मुखे चिकिस्ता और स्वास तदिकारी भी साथ में थे रॉक्टर किके सोनी और उनको भी ये निदे निदेशी तो मुखे जाए इसके साथ फी जो यहाँ पर उसरी गेट इलाका है वहां पर गड़िया लोहार बस्ती है उसको लेकर कार थे खांदर शोचल डिस्टेंसिंग की पालना सकती से कराई जाए क्या कि देखा गया है कि जो जो यह जो इलाका है यहां पर कई देखने में आया है कि social distancing की पालना नहीं होती है जब लोग यहां पर NGOs और स्वंसे भी संस्ता हैं और बामाशा जब खाना लोग हैं जो सडकों के उपर रहते हैं उनको यहां पर ठेराये गया है उन लोग को देखने के लिए गया है वहां पर जाकर जो शिवेर के प्रिभारी थे उनसे भोजन और social distancing को लेकर कलेक्टर ने वहां पर जानकारी लिए इसके साथ ही जो खाने की गुडवत्ता है जो खाना वहां पर बाटा जाता है उस खाने की गुडवत्ता को भी उन्होंने वहां पर जाचा इसके साथ ही कलेक्टर विश्मोन शर्वा ने एक नया निर्देश भी निकाला है कि कोरोना मामारी के दोरान जो बेरोजगार हैं उनको रात पहुचाने के लिए राजे सरकार ने एक दिशा निर्देश जारी किया है जिसमें बेरोजगारों को मार्च दो हजार बीस तक का जितना भी पकाया बेरोजगारी भत्ता है उसका बुक्तान करने के लिए कलेक्टर ने जिला रोजगार काहले को निदेशित कर दिया है कि तुरंद प्रभाव से ये राजशी बेरोजगारों बत्ते की जो है वो बेरोजगारों के खाते में जमा करवा दी जाए इसके साथी एक नया आदेश और आया है कि कुरोना मामारी के संक्रमण में किसी प्रकार से बड़ोत्री न तंबाकू जो खाते हैं चिंगम जो चबाते हैं वो सड़क पे हीपी को अपने थूख देते हैं साजनी इस्तानों के पर थूखते हैं ये कुरोना मामारी के संक्रमण को फैला सकता है और इसके लिए अब नए निदेश भी जारी हो चुके और इसमें देखा गया है कि संक् किसी परिकार से ना फैले इसके लिए नए दिशाने देश जारी कर दिये हैं और अब आमजन के स्वास को देखते हुए सक्ती से प्रतिबन लगा दिया है और कोविड-19 के संक्रमण को रोकने के लिए अब राजिस्तान एपिडेमिक डिजीज एक्ट है 1957 उसके अंतरगत अ पाने वाली जो चीजे हैं अगर उसको कोई पीक को साधुनिक तोर पर थूखता है या संस्थानों पर थूखता है तो तुरंत प्रभाव से उसके उपर कानूनी कारवाई की जाएगी जिसके अंतरगत एक नियम है सहिंता की धारा भारतिय डंड की दारा 188 है उसके तहत ड चाजल नाम का एक वेक्ति था जो पंजाब और हर्याना से ट्रेवल करके अजमेर में आया 26 तारीक को भी वह एड्मिट हुआ और 27 तारीक को पॉस्टिव हो गया था इसी खारीकुई का एरिया डिग्गी बजार जहां पर हम सभी लोग खड़े हैं और आज मैंने दरगाज चेतर के निजाम गेट से लेते हुए बंदार गेट और यह डिग्गी बजार का एरिया जहां खड़े हैं यहां पर सर्वे किया है लोग डाउन की पूरी पालना है कर्फ्यू की पूरी पालना की जा रही है लोगों ने समझ लिया है कि इस रोग को अगर हराना है तो सोसल से ही और घर में stay home and stay safe वाला जो फंडा है जो मंत्र है उसको अडॉप्ट कर रहे हैं और इसके साथ साथ हम लोगों ने इस पूरी एरिया में एक किलो मीटर का जो रेडियस है उसको पूरी तरह से सील किया हुआ है कर्फ्यू का छेतर जो है इसमें जो मेडिकल डिपार्टम के साथ जो काम की गई है तीन बार एक एक घर का सर्वे किया गया है ताकि कोई भी वेक्ति नहीं चूटे जिसमें थोड़ी सी भी अगर कोई ऐसा सिम्टम्स आ रहा है या कोई बाहर से ट्रेवल करके हिस्ट्री है तो ऐसे लोगों को हमने उनकी स्केणिंग करके और कहीं प प्रशासन और मेडिकल डिपार्टमेंट्स इंफेक्ट सभी डिपार्टमेंट्स का बहुत अच्छा इसमें योगदान रहा है हम लोगोंने फ्लाइंग स्क्वेड्स भी बनाए है और अलग-अलग एरियास के लिए मैजिस्ट्रेट्स बनाए हुए है साड़े चार सो से ज आक्षन लिया जाए और जैसे लॉगडान हुआ था हमने सिमाओं को सील कर दिया था लोगों को अंदर आने नहीं दिया इसी कि मुझे लगता है कि अभी अपने डिस्ट्रिक्ट में कोई केस नहीं आया और मुझे लगता है कि ये लॉगडान के अंत तक हम इसमें खुसी- ऐसे रिपोर्ट्स हैं कि एक वेक्ति जो है अभी कली उसने रिपोर्ट्स कंट्रोल रूम में कहा कि उसके घर में खाना नहीं है भूख से मर रहा है और जब हमारी फ्लाइंग स्कुरेड गई तो उसके घर में काफी सा कॉंटिटी में अलब आटा दाल चाहू सभी रासन और फ्रिज के अंदर में जो है चिकन वगरा भी खाफी रखा हुआ था तो ऐसी कोई समस्या नहीं है हम लोगों ने हेल्प लाइन बनाए हुए हैं कंट्रोल रूम्स बनाए हुए हैं फ्लाइंग स्कुरेड को हर फ्लाइंग स्कुरेड को हमने रासन की सामगरी उनकी गाड़ होता है तो हम घर में जाके उनको रासन डिलिवर करेंगे वाकि हमने ऐसी हमारे पास एंजियो बहुत अच्छा स्योग मिल रहा है और अच्छे पात्र भी चालू हो चुका है तो इस तरह की कोई समस्या कहीं नहीं है ब्लो से हमने जो सर्वे कराया है वो काफी अच्छा रह है और जो नीडी वेक्ति है जैसा कि मुख्यमंत्री महोदे का यह डायरेशन है कि जो नीडियेस्ट आफ दा नीडी है उसको पहले देना है तो वह हम उसकी कंप्लाइंस करेंगे बिल्कुल दौरा करेंगे पहले भी कर रहे थे पर आज हमने जो है इसे काफी इसे विस्तित रूप से किया है ताकि यह सबी जो है स्चितर हम देख सकें